कुंडली विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Astro Vastu expert Sakshi Sanjeev Thakur channel को।
राधे राधे दर्शकों, मैं साक्षी ठाकुर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका इस बेहद खास प्रोग्राम जिसका नाम है क्या कहते हैं आपके सितारे। तो दर्शकों, आपकी बड़ी बड़ी समस्याओं के छोटे छोटे उपाय लेकर हम लोग रोज आपसे मिलते हैं, आपके जीवन से जुड़ी हर समस्या का समाधान करते हैं। तो दर्शकों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ सिंह लगन वालों के लिए या सिंह राशि वालों के लिए 2021 का साल जो है वो कैसा जाएगा। और आप लोगों को बता दूं मैं कि 2021 जो है वो बस आने ही वाला है, थोड़े ही दिनों का इंतज़ार है। और 2020 जो कोरोना की भेंट चढ़ चुका है उससे हमारा पीछा जो है वो छूट जाएगा। लेकिन बहुत सी चीज़ें हैं, अगर हम 2021 की बात करें तो दो और दो और प्लस एक अगर हम करें तो उसमें क्या होता है कि पाँच नंबर का जो अंक हम हमको मिलता है और वो आता है बुध का साल। और बात हम कर रहे हैं यहाँ पर सिंह लगन वालों के लिए, तो सिंह लगन वालों के जो जो स्वामी होता है, जो लगन का स्वामी होता है वो होता है सूर्य। और सूर्य जब बुध से मिलता है तो बुधादित्य योग बनता है। और अगर हम आपके साल की शुरुआत की बात करें तो आपके सिंह लगन की कुंडली में सूर्य जो है वो आपके नवम भाव में बुध के साथ में ही बैठने जा रहे हैं। ये बुधादित्य योग जो है आपके जीवन में बहुत सारे रास्ते आपके खोलेंगे, गवर्नमेंट जॉब के रास्ते खुलेंगे, आपके व्यापार के रास्ते खुलेंगे, आपके नौकरी के रास्ते खुलेंगे, आपके जीवन में प्यार मोहब्बत की बातें होंगी। आपकी लाइफ में अगर आपके प्यार नहीं आपको मिल पा रहा था, मनचाहा प्यार नहीं मिल पा रहा था, या शादी नहीं हो पा रही थी, नौकरी नहीं लग पा रही थी, तो सारी बातों पे हम लोग चर्चा करेंगे। और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ सिंह लगन वालों के लिए कैसा रहेगा 2021 आप लोगों के लिए। और ये साल जो है वो आपको मिले जुले फल जो है वो देगा। लेकिन उसके लिए अगर हम बात करें, अगर ऑन the whole अगर हम बात करें तो 70 टू 80 परसेंट ये साल आपके लिए बहुत बहुत शुभ रहने वाला है। कम से कम 2020 से तो ज़्यादा ही फलदायी आपके लिए रहेगा। 2020 का जो साल है वो आपका जो है चार नंबर का साल था और ये जो साल है आपके लिए आने वाला साल जो है वो पाँच नंबर का साल है। चार नंबर का साल आपके लिए राहु का साल था और सिंह लगन वालों की चार नंबर से पाँच चार नंबर से जो है वो बिल्कुल नहीं बनती है और पाँच नंबर से बुध योग का निर्माण होता है। तो बहुत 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 ही मज़ेदार साल आपको जो है ये देखने को मिलेगा। तो लग्नेश आपके जो है साल की शुरुआत की अगर हम बात करें तो लग्नेश आपके पांचवें घर में पांचवें घर में हो रही है आपके लगन की, लग्नेश की शुरुआत, और पांचवा घर सूर्य का अपना घर होता है। साल की शुरुआत अच्छी है और आपको पता है कि सूर्य जो है वो आत्मा के कारक है, सूर्य जो है वो अग्नि तत्व है, अग्नि तत्व की राशि में है सूर्य और साल की शुरुआत में वो धनु राशि में और अग्नि तत्व की राशि में ही सूर्य जो है वो जो है रहेंगे। यहाँ पर आपके सूर्य जो है चौदह जनवरी को सूर्य जो है वो मकर संक्रांति में अपना राशि परिवर्तन करेंगे और वो मकर राशि में यहाँ से धनु राशि से मकर राशि में प्रस्थान करेंगे।
तो अगर हम स्वास्थ्य की अगर आपकी बात करें तो स्वास्थ्य आपका बढ़िया रहने वाला है। स्वास्थ्य में कोई आपको दिक्कत परेशानी का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। और जल जनवरी से अगर हम अप्रैल तक की बात करें, क्योंकि हम आपके यहाँ पर जो है तीन फेजेस में हम इस राशिफल को बांटेंगे, यानी जनवरी से जो है आपका अप्रैल तक का समय, अप्रैल से आपका सितंबर तक का समय और सितंबर से आपका दिसंबर तक का समय। तो तीन फेजेस में हम आपका जो है ये साल को जो है ये बांटने जा रहे हैं। तो जनवरी से अगर हम अप्रैल की बात करें, अगर हम गोचर की यहाँ पर बात करें तो सिंह लगन में आप लोगों को पता ही है कि राहु का गोचर जो है वो आपके दसवें भाव से चल रहा है, केतु का गोचर आपके चौथे भाव से चल रहा है और शनि और शनि और गुरु जो कि आपके शनिदेव जो है वो आपके छठे भाव से गोचर कर रहे हैं। और जब भी छठे भाव का स्वामी छठे भाव में होता है तो ऐसे में रोग, ऋण, शत्रुओं से हमारा पीछा छूटता है। लेकिन इस दौरान हमारे रोग, ऋण, शत्रु पहले शनिदेव जो है वो बढ़ाते हैं, फिर धीरे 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 करके घटाते भी हैं। तो आपके लेकिन पंचम भाव का स्वामी आपका योग कारक प्लेनेट जो है वो बृहस्पति, वो आपका जो है छठे भाव में नीच का हो गया है। शुक्र वो आपका जो है नीच का हो गया है। गुरु और शनि की जो युति बनी हुई है, यहाँ पर थोड़ी सी नीचता भंग भी होती हुई नजर आ रही है। तो ये समय आपके लिए अच्छा है, लेकिन मेहनत आपको थोड़ी सी ज़्यादा करनी पड़ेगी। मेहनत आपको थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी। रिजल्ट्स आपको जो है थोड़े से अच्छे रिजल्ट्स की अगर आप एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं, जो भी आपके ज़रूरी काम है वो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये चार महीनों में, पाँच महीनों में आपको ये जो है अपने सारे ही इम्पोर्टेंट काम जो है आपको करने हैं। शादी के योग की बात करें, प्यार मोहब्बत की बात करें, करियर की बात करें, पार्टनरशिप की बात करें, तो ये जो अप्रैल से लेकर सितंबर तक का जो फेज़ है, ये आपको जो है बहुत सी खुशियाँ आपके लिए लेकर आ रहा है। क्योंकि बाकी तो ग्रहों का जो राशि परिवर्तन नहीं होगा, राहु वहीं के वहीं आपके टेंथ हाउस में रहेंगे, फोर्थ हाउस में केतु रहेंगे, छठे भाव में आपके शनि देव रहेंगे और आपके जो हैं बृहस्पति देव का जो है राशि परिवर्तन होगा छः अप्रैल के बाद। वो आपके छठे भाव से निकलकर वो आपके सप्तम भाव में आ जाएंगे और ये वो पीरियड होगा जब आपकी जो आपकी जो चौमुखी प्रतिभा है उसमें आपके चार चांद लगने का जो है ये समय है। इस समय में आपने किए हुए कार्य आपको पूरे अच्छे फल देंगे। और अगर आप शादी के बारे में सोच रहे हैं तो अप्रैल से सितंबर तक का समय आपके शादी के लिए बहुत बहुत बढ़िया समय है। ये समय में अगर आप शादी करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे और इस समय में आपको रिश्ते भी अच्छे मिलेंगे। अप्रैल से पहले कोई खास आपको रिश्ते मिलने वाले नहीं हैं और अगर आप आपको अप्रैल से पहले कोई अच्छा रिश्ता मिल भी जाता है तो अप्रैल के बाद ही मैं आपको शादी के लिए और प्यार मोहब्बत के लिए सजेशन दूंगी कि आप उसके बाद ही लव मैरिज और अरेंज मैरिज के बारे में सोचें।
आपको स्मार्ट वर्क ज़्यादा करना है, आपको अपने आप को अपग्रेड करना है। पेट से संबंधित आपको प्रॉब्लम हो सकती है और आपको फॉरेन सेटलमेंट जो है वो भी आपकी जो है वो हो सकती है। शुरुआत में जो है, शुरुआती टाइम में तो आपका कॉन्फिडेंस जो है वो बहुत ज़्यादा रहेगा। और पंद्रह फरवरी को थोड़ा सा ग्रहण, आपको पता ही है कि बारह दस फरवरी को ग्रहण जो हमारा लग रहा है सूर्य ग्रहण, यहाँ पर आपको थोड़ा सा हिदायत मैं आपको देना चाहूँगी कि बारह फरवरी को थोड़ा सा आप सावधान रहें, से उनतीस फरवरी तक थोड़ा सा सावधान रहें अपनी हेल्थ को लेकर, क्योंकि यहाँ पर आपका जो ग्रहण का जो पूरा छः ग्रहों की जो युति बनेगी वो आपके छठे भाव से बनेगी और इस भाव में आपको थोड़ी सी दिक्कत परेशानियाँ, ये भाव हमारा छठा भाव हमारा पताल होता है, ये रोग ऋण और शत्रुओं का भाव होता है, रोग ऋण और शत्रुओं का भाव होता है। तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम आपको थोड़ी सी हो सकती है। फादर को लेकर, हेल्थ को लेकर, फादर की हेल्थ को लेकर थोड़े से इशू आपके जो हैं वो हो सकते हैं। अगर आप कुछ चेंज और प्रमोशन के लिए बारे में सोच रहे हैं और इसमें जो है आपका जो अप्रैल से लेकर मई तक का जो टाइम है, अप्रैल और मई, change of job, change of promotion, life changing turning point आपकी लाइफ में जो है ये आएगा और बहुत ही बढ़िया आपको रिजल्ट जो है ये देकर जाएगा। केतु आपके चौथे भाव से गोचर करेंगे, राहु आपके दसवें भाव से गोचर करेंगे। तो दसवें भाव में राहु जब बैठ जाते हैं तो थोड़ा शक्की हो जाते हैं। शक्की कैसे हो जाते हैं कि दसवें भाव का राहु, अगर शनि की आपकी पोजीशन अच्छी है तो दसवें घर का राहु भी आपको अच्छा फल देता है। तो शनि आपकी कुंडली में शश योग बनाकर छठे भाव में बैठे हैं, तो ये राहु को पूरी तरह से कंट्रोल में कर रहे हैं और राहु जो है दसवें घर में शनि के कंट्रोल में भी आ रहा है। लेकिन जो केतु और राहु का जो आमने सामने का समसप्तक योग है, केतु क्या है, थर्स्ट है, जहाँ पर बैठता है वहाँ की थर्स्ट बढ़ा देता है। और यहाँ पर जो है आपको आपके केतु फोर्थ हाउस में बैठकर आपके मन में थोड़ी सी बेचैनी, मन के अंदर जो परेशानी और मन के अंदर थोड़ी सी दिक्कत परेशानी आपको दे सकता है। बाकी जैसे जैसे आप उपाय करेंगे आप वैसे वैसे आपको अच्छे फल इसके देखने को मिलेंगे। अप्रैल तक अपने बच्चों का आपको ध्यान रखना है। शिक्षा, पेट से रिलेटेड मोटापा अपना ना बढ़ने दें। सितंबर से दिसंबर की अगर हम बात करते हैं तो हेल्थ में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। हेल्थ का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। हेल्थ से आपको जो है इस साल में बहुत बहुत अपनी जो बीपी को बढ़ने नहीं देना, आपकी हड्डियों के अंदर कमज़ोरी आ सकती है, बीपी बढ़ सकता है, कोई हड्डियों के रोग हो सकते हैं, अर्थराइटिस की प्रॉब्लम हो सकती है, बीपी आपका शूटअप हो सकता है। तो यहाँ पर आपको अपनी हेल्थ को देकर बहुत ध्यान रखना है। आपको नित्य सैर जरूर करनी है। और आपको अब मैं उपायों के बारे में भी चर्चा करूँगी। तो उपाय की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर हम उपाय की बात करें तो मैं आपको बोलना चाहूँगी कि पिता को दूध में केसर डालकर आप जो है नित्य रोज़ जो है पिलाएं, और अगर नहीं पिला सकते तो संडे और मंडे को तो ज़रूर पिलाएं। पिता को केसर या हल्दी या दूध में डालकर जो है ज़रूर ज़रूर पिलाएं।
और बंदरों की अगर हम बात करें तो बंदरों को आपको गुड़ और चना जो है वो खिलाते रहेंगे तो आपका ये साल जो है वो बहुत ही बढ़िया सिंह लगन वालों के लिए बहुत बढ़िया जो है ये साल निकलेगा। आदित्य हृदय स्त्रोत का भी आप पाठ जो है वो कर सकते हैं, दुर्गा के बत्तीस नाम पढ़ सकते हैं। गेहूं का दान जो है अगर आप करते हैं, अगर सूर्य आपका कहीं पर भी ख़राब हो रहा है, किसी भी स्थिति में अगर आपका सूर्य ख़राब हो रहा है, जो मैंने आपको टाइम बताया है जो जनवरी से अप्रैल तक का, जनवरी से अप्रैल तक का टाइम जो मैंने आपको बताया है, उस टाइम पीरियड पे आप सूर्य के जो है गेहूं गेहूं का दान आप कर सकते हैं। सूर्य को जल चढ़ाने से भी आपके जीवन में आपके कष्ट, आपकी परेशानियां, आपकी समस्याएं, आपके दुख, आपकी तकलीफ़ें, आपकी हेल्थ, आपके बहुत आपको उसके अच्छे रिजल्ट्स जो हैं वो देखने को मिलेंगे। तो दर्शकों, ये मैंने आपको बताया सिंह लगन वालों के लिए कैसा रहेगा साल। और जब जब सिंह लगन वालों में क्या होता है कि इसमें जब जब आपका कुंडली में आपका जो यहाँ पर जो ग्रह बैठे होते हैं, जब जब हमारा लग्नेश जहाँ जहाँ पर घूमता है उस प्रकार से हमें उसके रिजल्ट्स मिलते हैं। लग्नेश हमारा मजबूत स्थिति में बैठा होता है तो हमें शुभ फल मिलते हैं। लग्नेश अगर हमारा अशुभ स्थिति में बैठा होता है तो हमें अशुभ फल ही की ही प्राप्ति होती है। लेकिन उपायों में इतनी जान होती है, उपायों के अंदर इतनी जो है ताकत होती है कि आपको अगर भगवान ने कोई टांग कटवानी है तो वो आपकी मोच में, और मोच नहीं तो पैर मुड़ने में, और हल्का सा आपका जो है उसमें जो है हल्की सी हल्की चीज़ में निकल जाती है। तो दर्शकों, यहाँ पर मैं आपको बोलना चाहूँगी कि सिंह लगन वालों के लिए, सिंह लगन वालों के लिए राजयोग कारक तो है, जीत आपकी ही होनी है, जीत आपकी ही होनी है। इस बात को मेरी याद रखें, 2021 में जीत आपकी होनी है। सूर्य आपके बुध का, आपके लगन के स्वामी का मित्र है, तो आप मित्रों के साथ मिलकर आपको बहुत बहुत फ़ायदा होगा और आपके जीवन में चमत्कार आपको देखने को मिलेगा। ये छोटे-छोटे से उपाय अगर आप कर लेते हैं तो आपको बहुत बहुत बड़ी-बड़ी समस्याएं जो हैं वो आपके जीवन में नहीं आएंगी। ईस्ट की दीवार पर, ईस्ट की दीवार पर अगर आप बालकनी वगैरह आपकी पड़ती है या कोई आपका कोई स्टडी टेबल पड़ती है तो वहाँ पर आप तुलसी का पौधा या फिर आप मनी प्लांट छोटे पत्ते वाला भी लगा सकते हैं। ईस्ट की वॉल पर अगर हम वास्तु के उपाय की बात करें तो आप इंद्रदेव का चित्र लगा सकते हैं, इंद्रदेव का कोई ब्रास का स्टैचू लगा सकते हैं। और ईस्ट की वॉल पर एक सन, सन जिसका स्माइलिंग फेस हो, वो सन की पिक्चर लगा सकते हैं या उसका कोई आइडल लगा, लगा सकते हैं। तो दर्शकों, आज के लिए इतना ही। सिंह लगन वालों के लिए बहुत बहुत मेरी ढेरों जो है शुभकामनाएं हैं आप लोगों के साथ में, सिंह लगन वाले और सिंह राशि वालों के लिए। तो दर्शकों, आज के लिए इतना ही, फिर आपसे मैं मिलूंगी। मैं डॉक्टर साक्षी ठाकुर अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ, लेकिन आपको बोलना चाहूँगी अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आज के लिए इतना ही। राधे राधे।
राधे राधे दर्शकों, मैं साक्षी ठाकुर।
राधे राधे दर्शकों, मैं संजीव ठाकुर।
अगर आपके जीवन में भी कोई समस्या और उसका समाधान आपको नहीं मिल पा रहा है तो आज ही जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साक्षी संजीव ठाकुर, Like करें, सब्सक्राइब करें और हमारे फ्री कुंडली विश्लेषण का हिस्सा जो है वो जरूर बने, जो हम लोग दोपहर को तीन बजे और रात को दस बजे आते हैं। और साथ में अपनी एनुअल रिपोर्ट जो है Numerology के हिसाब से और astrology के हिसाब से जो है वो बुक करवाएं, ताकि आने वाला 2021 जो है वो आपके 2020 की तरह ना जाए और 2021 आपके लिए नई नई खुशियां, नई उमंगे और नई ऊंचाइयों पर आपको लेके जाए। आपको बहुत बहुत नए साल के लिए बधाई हो। राधे राधे।
राधे राधे।